किशोर जगत राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला किशोर जगत किशोर जगत में आज का विशे है भूगोल क्या है हमारे चारोर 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 नदियां है पाहाड है जंगल है और जंगल में मोर क्या है हमारे चारोर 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 क्या है हमारे चारोर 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 घर है सडक है सडक है भीड है और है भीड कशोर क्या है हमारे चारोर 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 इस कारिक्रम में आप सुनते हैं एक वारता शिर्शक है उद्योगों के प्रकार उद्योगों का वर्गी करण कई प्रकार से किया जाता है आकार पूजी निवेश और शमिकों की संख्या के आधार पर उद्योगों को बड़े पैमाने के मध्यम पैमाने छोटे पैमाने और कुटीर उद्योगों के रूप में वर्गी कृत किया जाता है उद्यम वृत्ति या स्वामित्तों के आधार पर उद्योगों को तीन वर्गों में रखा जाता है पहला सार्वजनिक शेत्र, दूसरा निजी क्शेत्र और तीसरा संयुक्त और सहकारी क्शेत्र सार्वजनिक शेत्र के उद्यम सरकारी कमपनियां या निगम हैं जिनमें सरकारी पूजी लगी होती है सामरिक महत्व के उद्योग तधा राष्ट्रिय महत्व के उद्योग प्रायः सार्वजनिक शेत्र में लगाये जाते हैं उद्योगों का वर्गी करण उनके उत्पादों के उप्योग के आधार पर भी किया जाता है जैसे पहला आधार भूत वस्तु उद्योग, दूसरा पूजी गत वस्तु उद्योग, तीसरा मध्यबर्ती वस्तु उद्योग और चौथा उपभोगता वस्तु उद्योग उप्योग में लाए गए कच्छे माल के आधार पर भी उद्योगों का वर्गी करण किया जाता है इस वर्गी करण के अनुसार चार प्रकार के उद्योग है पहला क्रिशे आधारेत उद्योग, दूसरा वन आधारेत उद्योग, तीसरा खनिज आधारेत उद्योग, तथा चोथा उद्योगों में प्रसंस्कृत कच्छे माल पर आधारेत उद्योग उद्योगों का अन्य सामान्य वर्गी करण निर्मित वस्त्वों के स्वरूप के आधार पर किया जाता है इस प्रकार उद्योगों को साथ वर्गों में रखा जाता है पहला धातु उद्योग दूसरा यांतरिक इंजीनरी उद्योग तीसरा बिजली इंजीनरी उद्योग चोथा रसायन और संबंधित उद्योग पांचवा वस्त्र उद्योग, छटा खाद्य उद्योग, सात्वा बिजली उत्पादन उद्योग, और आठवा इलेक्ट्रोनिक तथा संचार उद्योग उद्योगों का स्थानी करण उद्योगों की अवस्थिते अनेक कारकों से प्रभावित होती है इन में से प्रमुखिये हैं कच्चे माल की उपलब्धि, शक्ति, अर्थात, उर्जा, बाजार, पूझी, परिवहन और शमेक इन कारकों का सापेक्षिक महत्व, समय, स्थान, अत्यावशक्ता, कच्चे माल के प्रकार और उद्ध्योग के प्रकार के अनुसार बदलता रहता है तथा पे आर्थिक दृश्य से विनिर्मान उद्योग वहीं स्थापित किये जाते हैं जहां उत्पादन लागत तथा निर्मित वस्तूओं को उपभोगताओं तक पहुचाने की लागत सबसे कम हो परिवहनलागत काफी हद तक कच्चे पदार्थ और निर्मित वस्तूओं के स्वरूप पर निर्भर करती है उद्योगों के स्थानी करण की अवस्थिति के संक्षिप्त विवर्ण इस प्रकार से हैं कच्चा माल ऐसे उद्योग जिनके उत्पाद कच्चे माल की तुलना में काफी कम वजन के होते हैं कच्चे माल के स्रोत के निकट लगाये जाते हैं उद्योगों के लिए भारत में चीनी उद्योग, उत्तरी मैदानों या दक्षणी राज्यों के गन्ना उत्पादक शेत्रों में ही लगाये जाते हैं सौ किलो गन्ने से लगभग बारह किलो चीनी बनती है शेश खोई रह जाती है यदि गन्ने को लंबी दूरियों तक ले जाना पड़े तो खोई के परिवहन की लागत चीनी की उत्पादन लागत को बढ़ा देखी इसी प्रकार लुगदी उद्योग ताबा प्रगलन और कच्चा लोहा अर्थात पिग आयरन उद्योग अपने कच्चे माल द्वारा ही आकर्शित होते हैं लोहा और स्पात उद्योग में उप्योग में आने वाले लोह अयस्क और कोईला दोनों ही भारी वजन खोने वाले और लगभग समान भार के होते हैं अनुकूलतम अवस्थिते इन दोनों के स्रोतों के मध्धे होकी जैसे की जमशितपुर में है अन्यस्पात सयंत्र या तो कोईला क्षित्रों के निकट स्थापित किये गए हैं जैसे बोकारो दुर्गापुरादी अथ्वा लोह अयस्क के स्रोतों के निकट जैसे भद्रावती भिलाई और राउर के लाहें इसी प्रकार शीग्र नाशी कच्चे माल पर आधारित उद्योग कच्चे माल की उपलब्धता के निकट लगाए जाते हैं अधिक तथा सस्ते और भारी कच्चे माल का उप्योग करने वाले उद्योग भी कच्चे माल के प्रदेशों में ही स्थापित किये जाते हैं उद्योग के लिए सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल चूने का पत्थर है जो भारी भरकम और सस्ता होता है इसलिए देश में सीमेंट बनाने वाले कारखाने चूने के पत्थर की खदानों पर या उनके निकट लगाए जाते हैं बॉक्साइट पर आधारित अल्यूमीनियम उद्योग कच्चे पदार्धोनमक उद्योग का विशिष्ट उद्हारन है यही नहीं आधार भूत उद्ध्योगों के उत्पादों को कच्चे माल के रूप में उप्योग करने वाले उद्ध्योग भी कच्चे माल के सुरोतों से आकर्शित होते हैं इसी तथे को ध्यान में रखकर अनेक इंजीनिरी उद्ध्योग, लोहा और स्पात केंद्रों जैसे जमशित्पुर और भिलाई के आसपास विकसित हो गए हैं उर्जा शक्ते उर्जा मशीनों को चलाने के लिए जरूरी है इसी लिए किसी भी उद्ध्योग की स्थापना से पहले उर्जा की नियमित और निरंतर आपूर्ती सुनश्चत कर ली जाती है लेकिन कुछ उद्ध्योग जैसे अल्यूमीनियम और कृत्रिम नाइट्रोजन का उत्पादन करने वाले उद्ध्योग उर्जा के सुरोतों के निकट लगाये जाते हैं क्योंकि इन्हें भारी मात्रा में बिजली की आवश्यक्ता होती है यहां यह बता देना उचित होगा कि दक्षणी और पश्यमी भारत स्वदेशी कोईला क्षेत्रों से दूर हैं और यहां जो भी आउद्योगिक विकास हो सका वह इन क्षेत्रों में जल विद्युत के विकास के बाद ही संभब हुआ बाजार देश में उद्योगों की अवस्थिति को बाजार का स्वरूब भी प्रभावित करता है अउद्योगिक मशीनी उद्योग भारी रसाइन उद्योग आदे अउद्योगिक शेत्रों में ही स्थापित किये जाते हैं क्योंकि इनके उद्पादों की प्रदेश के अन्य उद्योगों में मांग रहती है पेट्रोलियम परिशकरन शालाएं बाजार के निकठी लगाई जाती हैं क्योंकि कच्चे तेल का परिवहन आसान होता है तथा इनसे अनेक उद्पाद प्राप्त किये जाते हैं जिनके आधार पर अन्य उद्योग शुरू किये जाते हैं मार्ग दर्शन प्रोफेसर राम जन्म शर्मा विशय संपादन आरपी मिश्र आलेक एसके शर्मा नर्मान संचालन, प्रभुदयाल खटर, वाचन स्वर, संजय कुमार, ध्वन्यंकन, सतीश लाळे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग, दावुदयाल चतरुवेदी, तथा नर्मान इवं प्रस्तुती, वंदना अरि मर्दन